यूटूबर एलविश यादो पर सापो के जहर से नशा कराने वाली पार्टी आयोजित कराने का आरोप लगा है NGO PFFK Animal Welfare Officer ने नोयडा पुलिस से इसकी शिकायत की थी बताया जा रहा है कि NGO के मुख्विर ने एलविश यादो से संपर किया था मुख्विर ने रेव पार्टी करने और कोब्रा वैनम का इंतिजाम करने को कहा जिस पर एलविश ने एजेंट का नमबर दे कर बात करने को कहा मुख्विर ने जब एजेंट से एलविश यादो का नाम लेकर बात की तो वो पार्टी के लिए तयार हो गया इसके बाद सारा जाल विछाकर नुएड़ा के डियेफो को इसकी सूचना दी गई